हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, आज हम बीएड प्रथम वर्ष द्वितीय प्रश्न पत्र बचपन एवं विकास के विषय में पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर थर्टीन। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन। बाल्यावस्था के बारे में बताते हुए उसके प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए या बाल्यावस्था की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। यहाँ पर हम देखेंगे ये आपके डी डी यूनिवर्सिटी 2005 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। और नेक्स्ट एक क्वेश्चन है, बाल्यकाल बाल्यकाल जीवन का अनोखा काल है। तो या, ये आपको स्पष्ट करना, ये किसी का कथन है। तो यहाँ पर हम देखते हैं ये आपके सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी 2005 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। उत्तर देखते हैं, बाल्यावस्था बाल्यावस्था मानव विकास का दू, की दूसरी अवस्था है। बाल्यावस्था में, में प्रवेश करने पर बालक का इतना विकास हो चुका होता है कि वह अपने वातावरण की परिस्थितियों से कुछ परिचित सा होने लगता है। यहाँ पर हम देखेंगे बाल्यावस्था में बालक अपने विकास की दूसरी अवस्था में होता है और इस अवस्था में बालक अपने वातावरण की परिस्थितियों से कुछ परिचित होने लगता है। मनोवैज्ञानिकों ने बाल्यावस्था को बालक का निर्माणकारी काल कहा है। यह अवस्था छः वर्ष की आयु से बारह वर्ष तक फैली होती है। कॉल एंड ब्रूस ने बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल कहा है। तो यहाँ पर जो कथन था आपका बाल्यावस्था जीवन का अनोखा काल है, ये किसके अनुसार था? कॉल एंड ब्रूस के अनुसार था। और बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल बताया और कहा कि वास्तव में माता-पिता के लिए बाल विकास की इस अवस्था को समझना कठिन है। तो यहाँ पर अनोखा काल इसलिए क्योंकि बालक इसमें नई-नई चीज़ों को जानता, सुनता और समझता और नई-नई क्रियाएं करता है। यह अवस्था बालक के व्यक्तित्व निर्माण की अवस्था होती है। यहाँ से ही बालक अपने अच्छे बुरे कार्यों को सीखता है और अपने अच्छे बुरे आदतों का निर्माण करता है। तो यहाँ पर हम देखें, इस अवधि में बालक में अनेकों अनोखी आदतों, व्यवहारों, रुचियों, इच्छाओं का निर्माण होता है। तो यहाँ पर हम देखें बहुत ही क्लियर ढंग से बताया गया है कि इस काल में जो है बालक में अलग-अलग आदतों का विकास होता है, व्यवहारों, उनके जो व्यवहार हैं उसमें परिवर्तन आते हैं और उनकी रुचियों का निर्माण होता है, उनकी इच्छाओं का निर्माण होता है। शिक्षा आरंभ करने के लिए यह आयु सबसे अधिक उपयुक्त मानी जाती है क्योंकि यहाँ पर बालक के अंदर ज़्यादा चीज़ों को जानने की जिज्ञासा होती है, वो चीज़ों को जानने के लिए उत्सुक होता है। इसलिए शिक्षा शास्त्रियों ने इसे प्रारंभिक विद्यालय की आयु एलिमेंट्री स्कूल एज कहा। कुछ मनोवैज्ञानिक इस अवस्था को चुस्ती की आयु कहते हैं, क्योंकि इस अवस्था में बालक दौड़ धूप काम आदि में लगा रहता है। तो यहाँ पर जो बालक होता है वो बिना थके ही हर काम को करने में और हर चीज़ में दौड़ धूप करने की दिल, दिलचस्पी रखता है। इस अवस्था में सामाजिक संबंध स्थापित करने की भावना बालक बालिकाओं में बहुत ही प्रबल होती है। तो वो हर चीज़ों को समझना, सुनना और संबंध स्थापित करने में बहुत ही ज़्यादा उत्तेजित होता है, एक तरह से हम कह सकते हैं। वो अपना अपना समूह बनाते हैं, इसलिए मनोवैज्ञानिकों ने इस अवस्था को समूह की आयु भी कहा है। यहाँ पर हम देखें तो ये आ, जो आयु है एक तरह से ये जीवन का अनोखा काल भी है और यहाँ पर समूह की आयु भी इसे कहा जाता है, गंदी आयु भी कहा जाता है। तो एक ही क्वेश्चन को अलग अलग तरह से भी पूछा जा सकता है कि किस काल को गंदी आयु का काल कह सकते हैं या फिर किस अवस्था को समूह की अवस्था कह सकते हैं, या फिर इस तरह के क्वेश्चन की बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल किसने कहा है। तो यहाँ पर अलग अलग लोगों के अकॉर्डिंग भी क्वेश्चन बनते हैं और साथ ही आपके सीधे बाल्यावस्था से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो इस टॉपिक को आप बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। इस अवस्था में सामाजिक संबंध स्थापित करने की भावना बालक बालिकाओं में बहुत ही प्रबल होती है। वे अपना अपना समूह बनाते हैं, इसलिए मनोवैज्ञानिकों ने इस अवस्था को समूह की आयु यानी कि गैंग एज भी कहा। कुछ ने तो इसे गंदी आयु, डर्टी एज भी कहा, क्योंकि बालक खेल कूद भाग दौड़ में लगे रहने के कारण गंदा और लापरवाह दिखते हैं। तो यहाँ पर जो बच्चे होते हैं, चूँकि इस आयु के बच्चे खेल कूद में ज़्यादा समय बिताना अपना पसंद करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये भाग दौड़ में खुद को गंदा ही रखते हैं और लापरवाही दिखाते हैं। तो कहीं ना कहीं इस तरह की जो आयु है वो काफ़ी एक्टिव दिखती है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं बाल्यावस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या होती हैं। शारीरिक और मानसिक विकास में स्थिरता। बाल्यावस्था के प्रथम तीन वर्षों के दौरान शारीरिक विकास अति तीव्रता से होता है। यहाँ पर प्रथम तीन वर्ष क्या होंगे? ये अवस्था जो आपकी होती है छः वर्ष की आयु से बारह वर्ष की आयु तक होती है। तो छः से लेके नौ वर्ष की आयु जो होगी वो शारीरिक विकास में स्थिरता आ जाती है, अर्थात कुछ धीमा हो जाता है। जो शारीरिक विकास है वो कुछ धीमा हो जाता है। यह विकास की स्थिरता बालक की मानसिक शारीरिक शक्तियों को दृढ़ता प्रदान करती है और यही जो विकास की स्थिरता थोड़ी धीमी गति है वो बालक के विकास और शारीरिक मानसिक स्थिति को दृढ़ता शक्ति प्रदान करती है, एक तरह से दृढ़ता प्रदान करती है। उसकी चंचलता कम हो जाती है, उसकी मस्तिष्क परिपक्वता सा परिपक्व सा दिखाई पड़ता है। उस, उसमें जो चंचलता थी वो धीरे धीरे कम होने लगती है और वो खुद को परिपक्व दिखाई देता है, या कह सकता है कि वो खुद को मेच्योर समझने लगता है। उसको ये लगता है कि अब हम बड़े हो गए हैं तथा वह वयस्कों के समान व्यवहार करना चाहता है और वो बड़े लोगों की तरह अपना व्यवहार करना चाहता है। रॉस ने बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल भी कहा। यहाँ पे दोस्तों हम देखें एक ही काल को कितने तरह से डिफाइन किया गया, एक तरह से मिथ्या परिपक्वता का काल, गंदी आयु, और यहाँ पर हमने क्या पढ़ा था, गंदी आयु के अलावा गैंग एज यानी कि समूह की आयु और जीवन का अनोखा अनोखा काल। तो यहाँ पर एक ही अवस्था को अलग अलग नामों से इंडिकेट किया गया है, कह सकते हैं। तो यहाँ पर रॉस महोदय ने बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल कहा, क्योंकि यहाँ पे जो बच्चे होते हैं वो अपने आप को मैच्योर दिखाते हैं, अपने आप को बड़ा दिखाते हैं, बड़े दिखते, सोचते हैं कि लोग हमें बड़ा समझें। नंबर दो हम देखें मानसिक योग्यताओं में वृद्धि। बाल्यावस्था में बालक की मानसिक योग्यताओं में निरंतर वृद्धि होती है, उनकी संवेदना और प्रत्यक्षीकरण की शक्तियों में वृद्धि होती है और साथ ही साथ इसमें स्मरण शक्ति एवं तर्क शक्ति की, की भी पर्याप्त वृद्धि होती है। यहाँ पर हम बात करें तो बालक की जो मानसिक योग्यता है वो धीरे धीरे बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, यानी कि निरंतर वृद्धि हो रही है और उनकी जो संवेदना और प्रत्यक्षीकरण की शक्तियों में जो भी उनके अंदर तर्क करने की शक्ति है वो धीरे धीरे बढ़ रही है और इसमें पर्याप्त वृद्धि दिखाई देती है। वह विभिन्न बातों के बारे में तर्क और विचार करने लगता है। वह साधारण बातों पर भी अधिक देर तक अपने ध्यान को केंद्रित कर सकता है। तो यहाँ पर जो छात्र होते हैं वो खुद को किसी भी चीज़ के लिए इन्वॉल्व करना और उस पर तर्क वितर्क करना, उन चीज़ों को अच्छे ढंग से समझने की कोशिश करना, ये सारे गुण बच्चों में आ जाते हैं। इस अवस्था में बालक में अपने अनुभव को स्मरण करने की योग्यता उत्पन्न हो जाती है और उनके अंदर जो भी एक्सपीरियंस है समाज को लेके, देश को लेके और लोगों के व्यवहार को लेकर के, वो उनमें उस एक्सपीरियंस के लिए उनकी जो स्मरण शक्ति है वो बढ़ बढ़ जाती है यहाँ पर। तो वो चीज़ों को याद करना सीख जाते हैं। उन्हें किसी भी चीज़ को, एक वस्तु को दूसरे से कोरिलेट कैसे करना, ये सारी समझ आ जाती है। नंबर थ्री हम देखें जिज्ञासा की प्रबलता, इंटेंसिटी इन क्यूरियोसिटी। बालक बाल्यावस्था में बालक में जिज्ञासा प्रवृत्ति अधिक प्रबल होती है, अत्यधिक प्रबल होती है। तो बालक किसी भी वस्तु के संपर्क में आता है तो उसके संबंध में बहुत सारी बहुत सारी जानकारी प्राप्त करना चाहता है। तो जो भी चीज़ें बालक देखता है उनके बारे में वो अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना चाहता है, उनके बारे में अधिक से अधिक जानना चाहता है। शैशवावस्था में पूछे गए प्रश्न सामान्य थे। इसके विपरीत जो बालक में बाल्यावस्था में क्यों और कैसे के प्रश्न पूछता है। यहाँ पर जो अगर हम इसके पहले के काल की बात करें तो शैशव अवस्था में बालक सामान्य प्रश्न पूछता था, लेकिन जो बाल्यावस्था आने पर उसके अंदर तर्क शक्ति का विकास हो चुका है तो वो हमेशा कब, क्यों, कैसे का प्रश्न पूछता है। वह विभिन्न विषयों से संबंधित अधिक से अधिक सूचनाएँ प्राप्त करता है, उसे समझने का प्रयास करता है।
नंबर फोर हम देखें तो आत्मनिर्भरता की भावना। इस समय शैशवावस्था की भांति बालक शारीरिक एवं दैनिक कार्यों के लिए दूसरों पर निर्भर नहीं रहता, वह अपने व्यक्तिगत कार्य स्वयं करने लगता है, जैसे स्नान करना, वस्त्र पहनना, स्कूल के लिए तैयार होना आदि। यहाँ पर एक बालक के अंदर आत्मनिर्भरता की भावना आ जाती है। क्यों? उसके अंदर ये फीलिंग आ जाती है कि हम बड़े हो गए हैं तो बड़े लोग अपना काम स्वयं करते हैं, तो वो भी खुद को बड़ा महसूस करता है और वो अपना कार्य, चाहे वो नहाने या फिर वस्त्र पहनने या फिर स्कूल के लिए तैयार होने, ये सारे कार्य वो अपना खुद करने लगता है। नंबर फाइव हम देखें रचनात्मक कार्यों में रुचि। इस अवस्था में बालक को रचनात्मक कार्यों में विशेष आनंद आता है। वह साधारणतः घर से बाहर किसी प्रकार का कार्य करना चाहता है, जैसे बागीचे में काम करना, लकड़ी के औजार बनाना। इसके विपरीत बालिकाएँ कढ़ाई कढ़ाई, बुनाई, सिलाई या रसोई से संबंधित कार्यों को करने में रुचि लेने लगती हैं। यहाँ पर हम बात करें रचनात्मक कार्यों में रुचि लेना, तो जिस तरह से बड़े लोग अपने कार्यों को इम्पोर्टेंस देते हैं, अपने कार्य को सही ढंग से करने की कोशिश करते हैं, से सेम यही कंडीशन बालकों में भी होती है और बालिकाओं में भी होती है। बालक बागीचों में काम करना या फिर लकड़ी के औजार बनाना, और जो लड़कियाँ होती हैं वो कढ़ाई, बुनाई, सिलाई और रसोई के जो भी कार्य होते हैं, अपने माँ की मदद करना, उनको सीखना, इन सारे कार्यों में वो रुचि लेने लगती हैं। नंबर फाइव हो गया है। अब हम देखते हैं नंबर सिक्स, सामूहिक प्रवृत्ति की प्रबलता। इस अवस्था में बालक बालिकाओं को सामूहिक प्रवृत्ति प्रबल होती है। वह अपना अधिक से अधिक समय दूसरे बालकों के साथ व्यतीत करना चाहते हैं। उनकी रुचि सामूहिक खेलों में अधिक होती है। इस अवस्था में बालक प्रायः किसी न किसी समूह का सदस्य बन जाता है और वो उस समूह के सभी सदस्य मिलकर खेल खेलते हैं। यहाँ पर समूह की आयु, इसके पहले हमने देखा था, तो समूह की आयु में यही बाल्यावस्था ही आती है कि इसमें बालक समूहों में रहना पसंद करते हैं और उसमें किस तरह से खुद को एडजस्ट करना, एक तरह से सामाजिकता जो आती है बालकों के अंदर वो इन्हीं समूहों से आती है कि किस तरह से छोटे-छोटे खेलों के माध्यम से वो खुद को एडजस्ट करना सीखते हैं, खुद को लोगों के सामने रिप्रेजेंट करना सीखते हैं। तो ये सारी चीज़ें बालकों में समूह प्रवृत्ति की प्रबलता को जन्म देती है। किसी न किसी समूह का सदस्य बन जाता है इस, इस एज में बालक, और उस समूह के सदस्य मिलकर खेल खेलते हैं। नंबर सेवन हम देखें संग्रह करने की प्रवृत्ति। बाल्यावस्था में बालक और बालिकाओं में संग्रह करने की प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा पाई जाती है। चीज़ों को इकट्ठा करना, चीज़ों को संभाल कर रखना, और बालक विशेष रूप से मशीनों के धागों, टिकटों, सिक्कों, कांच की गोलियों और पत्थरों के टुकड़ों का संचय करता। तो वहीं दूसरी तरफ जो बालिकाएँ होती हैं वो चित्रों, खिलौनों, गुड़ियों के कपड़ों के छोटे-छोटे टुकड़े आदि का संग्रह करती हैं। तो यहाँ पर बालक और बालिकाओं की जो रुचियाँ वो भले ही अलग-अलग हो जाती हैं, लेकिन उनमें जो संग्रह करने की प्रवृत्ति है वो बहुत तीव्र हो जाती है। नंबर एट हम देखें नैतिक विकास। इस अवस्था में बालक सामाजिक मानदंडों के आधार पर ईमानदारी, बेईमानी, सही गलत, अच्छा बुरा आदि में अंतर समझने लगते हैं और उनमें उसे क्या व्यवहार करना चाहिए अब ये निर्णय लेने लगते हैं। अब जब वे अच्छे सही ईमानदारी आदि का चयन करते हैं तो उनमें नैतिकता का विकास होने लगता है। दोस्तों, यहाँ पर एक बालक अपने आप को मैच्योर समझता है तो उसमें अच्छे बुरे की समझ और किस तरह से सही गलत का निर्णय लेना है, ये सारी समझ धीरे धीरे उनके अंदर आ जाती है और इन इन्हीं की वजह से वो धीरे धीरे नैतिकता के बारे में सीखता है और उनके अंदर सामाजिकता की भावना का भी विकास होता है। नंबर नाइन हम देखें संवेगों पर नियंत्रण। बालक अपने संवेगों पर अधिक अधिकार रखना, हम अच्छी और बुरे संवेगों में अंतर करना जान जाता है। वह उन संवेगों का दमन करता है जो सामाजिक रूप से सही नहीं है, साथ ही साथ जिनको उसके माता पिता और बड़े लोग पसंद नहीं करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक परिवार के माध्यम से और समाज के माध्यम से उसके अंदर जो संवेग है, एक तरह से अच्छे और बुरे की समझ होना और जो भी चीज़ें गलत हैं उनके द्वारा उनके जो बड़े लोग हैं वो पसंद नहीं करते, तो जिसकी वजह से उनके अंदर अच्छे और बुरे की समझ आती है और जो भी गलत विचार होते हैं, गलत संवेग होते हैं, वो उनको, उनका दमन करते हैं, एक तरह से उनको नकारते हैं। उनके अंदर उस तरह की भावना, भावनाएँ जो उठती हैं उसका वो एक तरह से नकारते हैं और उनका दमन भी करते हैं। नेक्स्ट हम देखें बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास। यहाँ पर अब बालकों में इस अवस्था में क्या होता है, बालकों में बहिर्मुखी प्रवृत्ति विकसित होने लगती है। बहिर्मुखी का क्या मतलब, बच्चा जो है अपने आप को किस तरह से रिप्रेजेंट कर रहा है, उसके अंदर जो भी बाहरी दिखावा एक तरह से ज़्यादा होने लगता है, वो बाहर घूमने, बाहर की वस्तुओं को देखने, दूसरों के प्रति जानने आदि में रुचि प्रदर्शित करने लगता है। वो अपने आप को बड़े की तरह दिखाने और किस तरह से किसी चीज़ में रुचि लेनी है, कहाँ रुचि नहीं लेनी है, इन सारी चीज़ों को वो अच्छी तरह से समझने लगता है। अच्छे बुरे का फ़र्क करना, नैतिकता का विकास होना, यानी कि यहाँ पर हम कह सकते हैं कि धीरे धीरे उसके व्यक्तित्व का विकास हो रहा है, वो हर चीज़ के बारे में जानने, सुनने और समझने लगता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए जिससे हमारे सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों यहाँ पर हम B.Ed First Year के सारे कंपलसरी पेपर के क्लासेस चलाते हैं, तो उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देते हैं। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. इसी तरह से खुश रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।